नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। दोस्तों, होली पर होगा धन लाभ, बन रहा है विशेष योग, करें ये उपाय। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें chamatkari totke को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। धन लाभ के लिए अक्सर हम बहुत से उपाय करते हैं, कभी पूजा तो कभी व्रत। दोस्तों, इस उपाय की शुरुआत होली की रात से होती है। इस रात को आप किसी एकांत जगह पर कुश का आसन बनाकर उस पर बैठ जाएं। उसके सामने लकड़ी की चौकी पर काला कपड़ा बिछाकर ताम्रपत्र पर बना तंत्र रक्षा ताबीज रखकर इस मंत्र का जाप करें। ध्यान रखें कि इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए आपके इसकी 11 मालाएं हल्दी की माला के साथ जप कर कर सिद्ध करनी होंगी। ये है मंत्र ओम ह्रीम ह्रीम क्लीम। इस मंत्र के जाप से आपको धन का लाभ होगा। इस मंत्र के जाप के बाद ताबीज को काले धागे में डालकर गले में पहन लें। इस मंत्र को रक्षा के नजरिए से बहुत ही उपयोगी माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर बाधाएं हैं या फिर उसे किसी भी तरह की परेशानी है तो इस मंत्र से वो मुक्ति पा सकता है। ओम नमो धनदाय स्वाहा, ये मंत्र होली के विशेष योग पर धन प्राप्ति के लिए जपा जाता है। इस मंत्र का जाप करने के लिए आप होली की रात को अपने घर में ही किसी एकांत जगह पर बैठकर इस मंत्र का जाप कमलगट्टे की माला से करें। दोस्तों, अगर आप अपने राजकाज में एक सफलता पाना चाहते हैं तो उसके लिए ये उपाय करें। ऑफिस के कार्य हो या फिर बिजनेस हो, अगर उसमें आप सफलता पाना चाहते हैं तो चौराहे पर हो रहे holika dahan के पास जाकर उसके साथ फेरे लें और हर एक फेरा पूरा करने के बाद आग का एक टुकड़ा उसमें फेंक दें। ध्यान रखें, ये उपाय तब करें जब होलिका में अग्नि प्रज्वलित नहीं हो। इसके साथ ही ये भी ध्यान रखें कि जब भी आग का टुकड़ा फेंकें तो होली में ही जाकर गिरे, ना कि उसके बाहर। ज्योतिष की माने तो इस उपाय को करने से राज पक्ष में आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। दुर्घटनाओं से बचना चाहते हैं तो करें ये उपाय। दोस्तों, holika dahan के दिन रात को आग लगने से पहले अपने हाथ में पांच काली गुज्जा लेकर होलिका की पांच परिक्रमा करें। परिक्रमा करने के बाद होलिका की ओर पीठ कर लें और पांचों को सिर के ऊपर पांच बार फेर कर हाथों को सिर के ऊपर उठाकर होलिका में फेंक दें। इससे आपको हमेशा दुर्घटना से बचाव मिलेगा। अगर पाना चाहते हैं स्वास्थ्य लाभ तो करें ये उपाय। दोस्तों, अगर आप स्वास्थ्य का लाभ पाना चाहते हैं तो holika dahan के समय होली की ग्यारह परिक्रमा करते हुए मन ही मन देही सौभाग्य मारोग्यम देही में परम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही द्विषो देही मंत्र का जाप करें। लेकिन इस मंत्र के जाप करने से पहले ध्यान रखें कि होली के बाद भी इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करना पड़ता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ सरल से उपाय जिसके द्वारा आप अपने आप को हर तरह की बाधा से दूर कर सकते हैं और होली पर विशेष धन लाभ उठा सकते हैं। इसी तरह के और chamatkari टोटकों के लिए जुड़े रहिए chamatkari totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।